नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का मेरे YouTube channel tecnicalstudypoint पर। आज मैं iti वाले बच्चों के लिए फिर एक नई वैकेंसी जो है अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी लेकर आया हूं, जो आपकी मिनी रत्न कंपनी होती है। जैसे एक नवरत्न कंपनी होती है भारत सरकार की, वैसे एक मिनी रत्न कंपनी होती है। उस मिनी रत्न कंपनी में से मैं बताना चाह रहा हूँ कि भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जो गुड़गांव रोड न्यू दिल्ली पर जो एक कंपनी है, तो इसमें एयरपोर्ट की, तो उसमें जो है अप्रेंटिसशिप की जो है यहाँ पर देखिए notification of engagement of ITI apprentice under apprentice act उन्नीस सौ इकसठ for year 2022-2023 in airports authorities of India northern region. तो यहाँ पर आपका जो है अप्रेंटिसशिप की जो है वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। तो इन पोस्टों में iti के बच्चों के लिए वैकेंसी है। तो इसमें क्या मांग रखा है यहाँ पर, यहाँ पर iti ट्रेड में देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग मांग रखा है असिस्टेंट, दूसरा स्टेनोग्राफर, तीसरा इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रीशियन वाले लड़के इसमें जो है बच्चे डाल सकते हैं फार्म। मैकेनिक, मैकेनिक में फिटर वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो फार्म को अप्लाई कर सकते हैं। एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो बच्चे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स स्टेट से, वो बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद नंबर ऑफ सीट्स जो है इसकी 44 है, 44 और एक साल की जो है इस पर ट्रेनिंग रहेगी, ड्यूरिंग ऑफ ट्रेनिंग जो 1 ईयर, और मंथली जो है स्टाइपेंड आपका जो है ट्रेड iti apprentice का 9000 पर मंथ रुपये आपको मिलेगा। लोकेशन जो है एयरपोर्ट की आपकी कहीं भी लग सकती है, मुरादाबाद, प्रतापगढ़, प्रयागराज, श्रीनगर, वाराणसी, ग्वालियर, गोरखपुर, इस तरह से दिल्ली, दिल्ली, तो कहीं भी लग सकती है। इसकी लास्ट डेट जो है आपकी मैं बताना चाह रहा हूँ 7/11/2022। तो यहाँ पर देखिए इसकी लास्ट डेट जो है 7/11/2022 है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो यहाँ पर मांग रखा है वो iti, आप iti NCVT certificate से ही होना चाहिए। एससीवीटी वाले बच्चे इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसके बाद अप्रेंटिसशिप जो है, इसमें अप्रेंटिसशिप जो है बच्चा रजिस्ट्रेशन होना चाहिए अप्रेंटिसशिप का। और उसके बाद इसमें एक कैंडिडेट एक शॉर्ट ये बता रखा है कि नॉर्थन रीजन और एलिजिबल, जो national only Indian national for northern region, मतलब जो नॉर्थ के हैं वही एलिजिबल हैं यहाँ पर, वो फॉर्म को अप्लाई करेंगे, उनको प्राथमिकता रहेगी। उसके बाद कैंडिडेट पास्ट, जो पास 2020 या 2022 भी पास है, एलिजिबल रहेगा। और एज लिमिट जो है इसकी 26 साल रहेगी, जो 31/8/2022 के अंतर्गत रहेगा, जोड़ जाड़ के मतलब 26 साल इसकी एज लिमिट रहेगी बच्चे जो फार्म। और इसका मोड ऑफ सिलेक्शन जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मोड ऑफ सिलेक्शन इसका जो है मेरिट बेस पर होगा, यहाँ पर मेरिट बेस पे होगा। और शॉर्ट लिस्ट जो रहेगी उस पर इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, उसके बाद उनका उसका, उस कैंडिडेट का जो है सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपके सामने जो है मैं आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ यहाँ पर कि इस टाइप से यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या है, इसका लिंक ओपन करके, इस लिंक ओपन करके जो है यहाँ पर कैंडिडेट जो है यहाँ पर देखिए आपके सामने, यहाँ पर कैंडिडेट लिंक ओपन करके जो है इसका रजिस्ट्रेशन आप करेंगे अप्रेंटिसशिप का। इस तरह से आपका फार्म खुलेगा। इस फार्म को भरने के बाद जो है यहाँ पर सबमिट करेंगे, सबमिट कर यहाँ पर सबमिट करेंगे और सबमिट करने के बाद जो है फिर आप आगे बढ़ेंगे। आगे आपका इस टाइप से जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। यदि आपके पास रजिस्ट्रेशन है तो फार्म को आगे आगे भरेंगे और इस टाइप से जो है भरते हुए जो है लॉगिन कर देंगे, सबमिट कर देंगे और आपका फार्म जो है पूरी तरह से भर जाएगा। और फार्म भरने के बाद जो है आप इसका जो है शुल्क, जो एप्लीकेशन शुल्क शुल्क है वो आपका नहीं पड़ेगा। यहाँ पर इन्होंने बता रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पर इन्होंने कहा है कि एप्लीकेशन शुल्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा।